Hello everyone, welcome back. So आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे what are the symptoms of kidney disease. तो हम कैसे पता लगा सकते हैं कि हमारी किडनी में कोई प्रॉब्लम आ रही है या फिर हमें कोई kidney disease हो गई है, तो ये सारी चीज़ें हम पता लगा सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम इसके साइन एंड सिम्टम डिस्कस करेंगे। अगर ये सारे सिम्टम हमारी बॉडी में पाए जाते हैं या देखने को मिलते हैं तो हम उससे पता लगा सकते हैं कि हमारी किडनी में कोई प्रॉब्लम हो रही है। तो चलिए करते हैं शुरू आज का वीडियो। तो देखिए यहाँ पे हमें किडनीज़ के डायग्राम देखने को मिल रहे हैं। एक साइड जो है हमारे नॉर्मल किडनी है और दूसरी साइड है जिस किडनी में हमारे इन्फेक्शन है। तो दोनों में आप डिफरेंस देख सकते हैं, नॉर्मल किडनी और इन्फेक्टेड किडनी। तो चलिए अब बात करते हैं Symptoms की। अगर हमारी किडनी में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कौन-कौन से Symptoms देखने को मिलते हैं। Kidney infection symptoms. A kidney infection may cause the following sign and symptoms. First one is fever. तो पहला सिम्टम हमारा फीवर का होगा। अगर हमारी किडनी में कोई इन्फेक्शन है या और कोई प्रॉब्लम होना शुरू हो रही है तो सबसे पहले हमें फीवर की दिक्कत आएगी, हमें बहुत ज़्यादा बुखार आना शुरू हो जाएगा। नेक्स्ट आ गया एब्डोमिनल पेन, और ये भी सेकंड कॉज है इसका। जब किडनी में कोई प्रॉब्लम आती है तो हमें पेट में बहुत ज़्यादा दर्द रहना शुरू हो जाता है। आगे आ गया चिल्स, ठीक है, फीवर के साथ साथ हमें बहुत ज़्यादा ठंड भी लगेगी। नेक्स्ट आता है पस और ब्लड इन योर यूरिन, जिसको हम हिमेचूरिया भी बोलते हैं। जब भी हम यूरिन पास करेंगे तो उसमें या तो पस निकलेगी या हो सकता है उसमें ब्लड भी निकले, ठीक है। और नेक्स्ट आ गया हमारा strong persistent urge to urine. हमें लगे कि हमें बहुत ज़्यादा यूरिन आ रहा है, हमने यूरिन पास करना है, जब बट जब हम यूरिन पास करने के लिए जाते हैं तो हमें यूरिन नहीं आता, मतलब उसकी अर्ज होती है बट हम यूरिन पास नहीं कर पाते, ठीक है। नेक्स्ट आता है बर्निंग सेंसेशन ड्यूरिंग यूरिनेशन। जब भी हम यूरिन पास करने जाते हैं तो हमें बर्निंग सेंसेशन महसूस होती है, यूरिन पास करने पे बहुत ज़्यादा जलन महसूस होती है। नेक्स्ट आता है फॉल स्मेल और क्लाउडी यूरिनेशन। देखो एक तो यूरिन का कलर चेंज सा हो जाएगा और उससे बहुत ज़्यादा स्मेल आना शुरू हो जाएगी जब भी हमारी किडनी में कोई ऐसी प्रॉब्लम आती है। So next symptom is back side और ग्रोइन पेन, ठीक है। हमें या तो बैक साइड पेन होगी, आपने देखा होगा जब भी हमें यूटीआई होता है, यूरिन ट्रैक इन्फेक्शन होता है, तो हमें या तो बैक में दर्द होता है या तो हमारे साइड में या फिर ग्रोइन एरिया में। तो पेन से भी हम पता लगा सकते हैं कि हमारी किडनी में कोई प्रॉब्लम आ रही है। And last one is nausea and vomiting. देखिए जब इन्फेक्शन होता है, किसी भी ऑर्गन की बात ले लें तो नोजिया एंड वॉमिटिंग तो होता ही है। तो ये सारे सिम्टम हैं जिनसे हम पता लगा सकते हैं कि हमारी किडनी में कोई इन्फेक्शन है या किडनी में कोई और प्रॉब्लम आ रही है। अगर आपको इनमें से कोई भी सिम्टम देखने को मिलता है कि काफ़ी टाइम से आपको लग रहा है बहुत ज़्यादा फीवर आ रहा है या हमारी बैक या फिर हमारी साइड में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा हो, या फिर जब भी आप यूरिन पास करने जा रहे हो उसमें या तो पस या फिर ब्लड देखने को मिल रहा है, तो इसका मतलब है कि हमारी किडनी में कोई दिक्कत आ रही है। अगर कभी भी आपको ये सारे सिम्टम देखने को मिलते हैं, अपनी बॉडी में ये सारे चेंजेस देखने को मिलते हैं, तो आप बिना देरी करके अपने डॉक्टर को दिखाएं और अपना Treatment लें। अपनी मर्ज़ी से कोई भी Treatment ना लें, डॉक्टर की सलाह लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो ये था आज का video kidney infection symptom. I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी। सो अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, thanks for watching.